सब्सक्राइब कीजिए phenomenal guruji चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए और देखिए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, phenomenal guruji यूट्यूब चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों यहाँ पर हम यूज़ कर रहे हैं Windows 11, जो कि अभी लेटेस्ट में दोस्तों आपको देखने को मिल रहा है, लेटेस्ट रिलीज़ दोस्तों हो चुका है। और ये जो वर्जन है दोस्तों डेवलपर वर्जन है, यानी कि आपको बीटा मोड में देखने को मिलता है। तो यहाँ पर दोस्तों बहुत ज़्यादा चेंजेस हुए हैं, तो आज के इस वीडियो में आपको यही बताने वाले हैं। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो जो चेंजेस हुए हैं हम आपको बताते हैं Windows 11 के अंदर। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको मिल रहा है दोस्तों नया स्टार्ट मेन्यू, और यहाँ पर आप देखेंगे स्टार्ट मेन्यू जो है अब सेंटर में आ चुका है। और यहाँ पर आपको और भी आइकन दिखते हैं टास्क बार के अंदर, तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ स्टार्ट बटन पर क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरीके का आपको इंटरफेस देखने को मिलता है स्टार्ट बटन का, जो कि काफ़ी ज़्यादा चेंज हो चुका है दोस्तों। यहाँ पर आपको सर्च बटन भी मिल जाती है और यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे आपको ऑल ऐप्स का ऑप्शन मिलता है, तो सिंपली आप क्लिक करके यहाँ पर सारी वो ऐप्स देख सकते हैं जो कि आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल्ड है, तो यहाँ पर आप उसे चेक कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे कुछ ऐप पिंड करी हुई हैं, यहाँ पर आपको रिकमेंडेड ऐप भी देखने को मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर अब आपको मिलता है पावर ऑन ऑफ का बटन। सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको स्लीप शटडाउन रीस्टार्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर ये जो इसका जो इंटरफेस है दोस्तों पूरी तरीके से चेंज हो चुका है। यहाँ पर आपको डार्क मोड का सपोर्ट भी मिल जाता है, अभी यहाँ पर लाइट मोड पे है। और दोस्तों इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे आपको मिल जाता है स्टार्ट बटन के बाजू में जो कि है सर्च बटन। यहाँ पर आप जो भी सर्च करना चाहते हैं आप यहीं से आप सर्च कर सकते हैं दोस्तों, आपको ये ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको कैटेगरी वाइज भी जो है सर्चेस वगैरह कर सकते हैं, देख सकते हैं, तो ये सारा कुछ आपको देखने को मिलता है। अब आपको मिल रहा है वर्चुअल डेस्कटॉप का सपोर्ट। सिंपली दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आप एक नया डेस्कटॉप क्रिएट कर सकते हैं, यानी कि मल्टी यूज़र यूज़र्स के लिए यहाँ पर आप दो डेस्कटॉप अलग से बना सकते हैं दोस्तों। इसमें आप प्लस पर क्लिक करेंगे तो एक डेस्कटॉप दोस्तों और बन जाएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे इस तरीके से आप डेस्कटॉप क्रिएट कर सकते हैं और यहाँ पर आपको ये फीचर कमाल का देखने को मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पर मिल जाते हैं कुछ प्रीलोडेड ऐप्स वगैरह, साथ में यहाँ पर आपको माइक्रोसॉफ्ट का स्टोर देखने को मिल जाता है दोस्तों। ये नया स्टोर आपको देखने को मिलता है जो कि आपको Windows 11 में देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप सारी ऐप वगैरह सर्च कर इंस्टॉल कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर आपको कैटेगरी वगैरह भी मिल जाती है और बाकी सर्च वगैरह आप कर सकते हैं दोस्तों, जो भी आप ऐप रखना चाहते हैं।
पर आप, आपको नया क्विक पैनल देखने को मिलता है। सिंपली यहाँ पर आप देखेंगे जो आइकन दिख रहे हैं दोस्तों, इस पर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे कुछ इस तरीके का आपको क्विक पैनल देखने को मिलेगा। और इसमें दोस्तों बहुत सारे ऑप्शन हैं, जैसे कि मोबाइल हॉटस्पॉट है और एरोप्लेन। इसके अलावा दोस्तों आपको नाइट लाइट का भी सपोर्ट मिल जाता है, यहाँ से आप वॉल्यूम कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पर क्विक सेटिंग को एडिट करने का भी ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पर आप उससे भी कर सकते हैं। आपको ऑल सेटिंग्स का ऑप्शन मिल जाता है। तो ये कमाल का फीचर है दोस्तों। अगर आप नाइट लाइट करना चाहते हैं, सिंपली आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर नाइट लाइट को आप इनेबल कर सकते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं नेक्स्ट फीचर विजेट का ऑप्शन। दोस्तों यहाँ विजेट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जैसे आप मोबाइल में यूज़ करते हैं उसी तरीके से आपको यहाँ पर लैपटॉप और कंप्यूटर में देखने को मिलेगा दोस्तों। तो इस तरीके से आप इसका यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों बात करें नए चेंजेस की, तो यहाँ पर आप देखेंगे हमने सेटिंग्स को ओपन कर दिया है, जो कि आपको मिलता है यहाँ पर आप देखेंगे स्टार्ट मेनू के अंदर सेटिंग्स का ऑप्शन। तो सिंपली दोस्तों इस तरीके का सेटिंग्स आपको देखने को मिलता है। इसमें दोस्तों यहाँ पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती है और फुल्ली कस्टमाइज है दोस्तों। यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा फीचर देखने को मिल जाते हैं। तो कुछ इस तरीके से आप सेटिंग्स वगैरह को एक्सेस कर सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर भी आपको काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन दिखते हैं और इन ऑप्शन के अंदर दोस्तों आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर आप कोई भी सेटिंग्स वगैरह में चेंजेस वगैरह करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। अब मान लीजिए दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो थीम है इसको हम अप्लाई करते हैं तो ये डार्क मोड पे है, तो दोस्तों ये पूरा डार्क मोड में इनेबल हो जाता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कुछ इस तरीके का आपको इफेक्ट देखने को मिलता है। और यहाँ पर दोस्तों आपको ऐप्स का ऑप्शन भी मिल जाता है। ऐप्स वगैरह आप जो है सारा यहाँ पर देख सकते हैं और जो डिफ़ॉल्ट ऐप है यहीं से आप सेट कर सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों आपको गेमिंग का ऑप्शन मिलता है और भी बहुत सारे ऑप्शन हैं दोस्तों जो आपको देखने को मिल जाते हैं। गेमिंग के अंदर आप देखेंगे दोस्तों आपको गेम मोड भी देखने को मिलता है, कैप्चर का ऑप्शन भी मिल जाता है। तो एडिशनल ऑप्शन दोस्तों इसमें भर भर के दिए गए हैं जो कि आपको Windows 11 के साथ देखने को मिल जाते हैं। अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको मिलता है टच कीबोर्ड का सपोर्ट। सिंपली दोस्तों आप इस पर क्लिक करेंगे तो इसमें थीम वगैरह आप चेंज कर सकते हैं। दोस्तों आपको बहुत सारी थीम्स वगैरह देखने को मिल जाती है। तो जो भी थीम आप रखना चाहते हैं दोस्तों अपने वर्चुअल कीबोर्ड पे, तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो उस तरीके का आपको थीम दिखाई देगा। तो यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे आपको थीम्स वगैरह भी मिल जाते हैं। काफ़ी ज़्यादा दोस्तों आपको कस्टमाइजेशन वगैरह देखने को मिल जाता है। पाएंगे रिसाइकल बिन के अंदर तो कुछ इस तरीके का आपको रिसाइकल बिन देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पर आप पीसी के अंदर आते हैं, यानी कि दिस पीसी पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे इसके जो आइकन वगैरह है बदल चुके हैं, नए आइकन आपको देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे कुछ इस तरीके का पॉपअप मेन्यू देखने को मिलता है। शो मोर पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपको एडिशनल ऑप्शन जो है सारे कुछ देखने को मिल जाते हैं। तो ये कुछ चेंजेस आपको देखने को मिलते हैं दोस्तों। और सिंपली आप किसी भी आइकन पर क्लिक कर सकते हैं तो यहाँ पर आपको वो सारा जो रिकॉर्ड है, डिटेल है देखने को मिल जाती है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे कुछ इस तरीके का आपको जो कैलेंडर वगैरह है देखने को मिलता है दोस्तों। बाकी यहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं जैसे कि कंट्रोल पैनल।
और यहाँ पर आप देखेंगे तो वैसा ही कंट्रोल पैनल आपको देखने को मिलेगा। तो काफ़ी ज़्यादा डिसेंट है दोस्तों, यहाँ पर ऐप चलती हैं, कोई भी लैग वगैरह आपको देखने को नहीं मिलते हैं। तो दोस्तों आप सिंपली यहाँ पर देख सकते हैं कि Windows 11 में आपको काफ़ी ज़्यादा फीचर देखने को मिलते हैं। दोस्तों काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, फास्ट है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड।